हेलो व्रेंड्स आज की वीडियो में डेल कंपनी के ऑप्टिप्लेक सीरीज से डेक्स्टाव SSF PC का फुल रिविए करेंगे ऑप्टिप्लेक का यह PC, हॉमवर्क और आफिस वर्क में इसली यूज होता है डेल ऑप्टिप्लेक सीरीज के इस PC का मॉडल नमबर के है और इसकी स्पेक्स के है वह सब कुछ हम आपको वीडियो में बताएंगे मेरी वीडियो को लास तक देखिएगा थाके आपको इस PC के बारे में मालूमात असल हो सके तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो डेल ऑप्टिप्लेक सीरीज के PC का फ्रंट वियू है सबसे पहले हम बात करते हैं इसके मॉडल नमबर की इस PC का जो मॉडल नमबर है वो है डेल ऑप्टिप्लेक्स 960 इस PC का मॉडल नमबर है डेल अप्टिप्रेक्स 960 PC का फ्रेंट व्यूव आपके सामने है, सबस्क्राइब बात करते हैं, कंपनी जो डिजैनिंग की है, बहुत अबर्दत की हुई है, हाड जो है, प्लास्टिक माटिरियल से इसकी जाली लगी हुई है, डेल का जैनल मोनोग्राम भी है, यहाँ पर अगर गत है नियुदि, आप डेक्स चुञ्सपार बनाएशं झाली लगाओ, इस तक На t ポवर भी उसका लम नाच वर्दत कि बंद बैक्सिक यसञाय में पर कुछ अप्षंट हैं, सबसे पहले यह देखें, यहाँ पर इंटर पोर्ट केबल में वाजूद है सीजेवधों का आपशन है फैस छो यह तो यूआश्य पोर्ट के साथ साथ है इसके इलावा आडियो पैनल है, इन्पुट आउट और इन्पुट इन दोनों आप्शन है, अब बैक सैड पे भी जो इन्पुट इन वाली है, इसमें आप देखें, माइक्रोफून का आप्शन भी बनावा है, इसको ऐजा माइक भी यूज़ कर सकते हैं, यह इसकी पावर स सिक्स्टी ऐसा पी-सी का इंटरनल व्यू आपके सामने है, सबसे पहले देखें, कंपनी जो इसकी डिजाइनिंग की हुई है, इसकी केविलिंग की फिटिंग की है, बहुत जबर्दस की हुई है, अब सबसे पहले बात करते हैं, इसके मधर बोड की, इस सिस्टम के अंदर जो मेन बोड इंस्टारड है, वो इंटल Q45 एकस्ट्राइक्स चिपसट का मधर बोड है, इंटल Q45 एकस्ट्राइब चिपसट, इस मधर बोड के अंदर की खास बात है, यह कोट डियू और कोट कौड के प्रसेसर स्पोर्ट करता है, यहां पर देखें, कि बहुत सॉलिड ही जीए डबल सेवन फाइव इसकी सॉकेट है इंटल विर्चुल लाइजेशन टिकनालोजी इसके साथ अनेबल है इसके जो चिपसेट टाइप है वो आपको मैंने आगे बताई है इंटल की फोटिवाई एक्स ट्रेक चिपसेट है डेटाबेस पीड जो है 1333 मेगाड्स है यह प्रसेसर है ठीक है इसकी जो कोर्ज है नंबर ओफ की वो डूवल कोर है इसके अंदर आप कोट टुक्वाड का प्रसेसर भी लगा सकते है नॉर्मल आपने गिमिंग करनी है तो यह पीसी उसके लिए बिश्टरीन है बात करते हैं सिस्टम के अंदर जो रैम की स्लॉट है उ से मदरबोर्ड हीट नहीं होता यहां पर देखें PCIeX की स्लाट मजूद हैं इसके अंदर आप गेमिंग कार्ड लगा सकते हैं 1GB ग्राफिक कार्ड लगाकर आप इसके अंदर पबजी गेम कालबिटी मोबाइल इदरी प्ले कर सकते हैं 4GB रैम और 1GB कार्ड हो इसके लबाप PC नेट कार्ड 7.1 साउंड कार्ड लगते हैं जो लेटस पीड के हैं बाद करते हैं सिस्टम के अंदर साठा पोड के आप्शन है उनके बारे में यह देखें कि यहां पर तीन अदर साठा पोड के आपशन है एक DVD और 2 हारड डराव आप इसमें एजिली स्पोर्ट कर सकते हैं इस PC के अंदर यह देखें कि यहाँ पर DVD राइटर इंस्टार्डास उपर कमबो है इसको निकालने का तरीका आपने यहाँ पर इसको पुश करना है लाग को और इसको एजली आपने निकाल देना है यहाँ पर देखें सीगेट कमपनी की बारा कोड़ा 160GB SATA हार ड्राइव इस PC के साथ है इंस्टार्डास के अंदर आपने अगर दो हार्ड ड्राइव लगानी है तो दूसरी हार्ड इसके ओपर अडजस्ट हो जागी यह लाग बने हुए हैं अगर आप SSD हार्ड ड्राइव भी आप इजली लगा सकते हैं बात करते हैं इस सिस्टम के अंदर जो बिल्टन ग्राफिक प्रोसेसर है उसके बारे में इसके इस सिस्टम के अंदर इंटल GMA 4500 डाइनेमिक जो है वी सीरीज मेमरी टेकनोलोजी 5.0 का बिल्टन चिपसेट ग्राफिकार्ट इंस्टार्ड है और बिट वाला ग्राफिकार्ड लगाकर काल ओव ड्यूटी मॉबाइल और पफजी इजिली फ्ले कर सकते हैं यह देखें इस पावर स्प्लाई की खास बात है कि इसके अंदर स्माल साइज में 24 स्पिन कनेक्टर लगा हुए है यह देखें कि नहीं तो बड़े साइज में है इसका यह मक्सद ही है कि जिन अलाकों में बिजली काम है लोग उल्टी जा वहां पर भी इसकी प्रफार्मिस बहुत आउट क्लास है यह आट्व स्प्लाई लगी हुई है डेल ऑप्टिवलेक्स 960 SSF PC के अंदर जो स्पैक्स है उसके बारे में आपको बताया है कि 3.0 हैं और बैल का बटन दरूर दोएं ताकर जो भी लेटेस वीडियो सबसे वहले दोस्तों जाशेर हो इसके लावा जो दोस इसको ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं वह कुमन बोग मुझे से राप्ता कर सकते हैं मेरे वाटस अप नमबर पर भी राप्ता कर सकते हैं